आज के इस वीडियो में हम हमिंग बर्ड के जीवन चक्र और इसके जीवन से जुरे कुछ तत्यों को जानने की कोशिज करेंगे दोस्तो आज इस प्रिथवी पर पक्षियों की लगभग 11,000 से अधिक प्रजातिया निवास करती है और पक्षियों के इनी विभिन प्रजातियों में हमिंग बर्ड भी शामिल है हमिंग बर्ड अपने चटक रंग रूप और दुनिया के सबसे छोटे पक्षि होने के कारण हमेशा सही एनिमल लवर्स के लिए एक पसंद रही है आज दुनिया भर में हमिंग बर्ड की लगभग 350 से अधिक प्रजातिया निवास करती है जो की मूल रूप से अमेरिका महादिश और ट्रोपिकल फॉरिस्ट यानि की उसन कटिवंधिये वनों में पाई जाती है जिसमें 2 इंच के साइज के होने वाले दुनिया की सबसे छोटी पक्षी बी हमिंग बर्ड से लेकर 8 इंच के साइज के होने वाले जाइंट हमिंग बर्ड तक सामिल है दोस्तो इसके वजन का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि यदि 150 हमिंग बर्ड को एक साथ रखा जाये तो इसका वजन लगबग 450 ग्राम के आजपास ही होता है हमिंग बर्ड मुख्य रूप से अपने भोजन के लिए छोटे कीरे मकोरो और फूलों के नेक्टर को खाती है दोस्तों आपको जान कर हαιराणी होगी की एक हमिंग बर्ड का दिल एक मिनट में लगबग 2206 बार धरकता है वहीं इसकी विंग्स बीट यानि की पंक एक मिनट में लगबग 1000 बार तक फरफर आती है हमिंगबर्ड का सरीर काफी तेजी से क्यालरी बर्न करता है और यही कारण है कि हमिंग बर्ड हर 10-15 मिनट पर खाना खाती है और एक दिन में लगभग 2000 फूलों के नेक्टर को पीती है दोस्तो आपको एक बात और बता दे की hummingbird चारो direction में उर सकती है और किसी फूलों के nectar को पीने के लिए इसे बैठने की जरूरत नहीं परती है यह हवा में उरते उरते ही इस काम को बड़े आसानी से कर लेती है दोस्तो एक hummingbird के जिवन चक्र की प्रकिरिया में एक hatchling, chicks और error जैसे चार stage होते है जिसकी सुरुवात male और female hummingbird के mating rituals की प्रकिरिया के साथ सुरू होती है mating rituals की इस प्रकिरिया में male hummingbird female को रिजाने के लिए mating calls, पीछा करना और dance करके female को रिजाने की कोशिस करता है और जब male को female hummingbird की समति मिल जाती है, तब इन दोनों की million की प्रकिरिया शुरू होती है इन दोनों के million चक्र की प्रकिरिया में लगवख 3 सेकंड से 5 सेकंड का ही समय लगता है मिलन के इस प्रकिरिया के समाप्थ होने के बाद फीमेल के सरीर में अंडे विक्सित होना शुरू हो जाते हैं जब मादा के सरीर में अंडे विक्सित होना शुरू हो जाते हैं उस दौरान फीमेल हमिंग बर्ड अंडे देने के लिए घोशला बनाना शुरू करती है यह घोश गोषले के निर्मान की यह प्रकेरिया शमाप्त होने के बाद हमिंग बर्ड गोषले में दो अंडे देती हैं इन अंडों में अब बच्चों को विक्षित होने में 14-18 दिनों का समय लग जाता है जिसके बाद यह बच्चे अंडों को तोर कर अपने लाइफ साइगल के दूस इसे आसानी से पचने वाले चीजों को खिलाया जाता है है हैचलिंग एस्टेज में लगबग 4-5 दिन रहने के बाद यह अपने लाइफ साइकल के तीसरे चरण यानि की चिक्स एस्टेज में पहुत जाते हैं इस एस्टेज में यह थोरे विक्सित हो चुके होते हैं अब अभी भी यह बच्चे भोजन और गर्मी प्राप्ट करने के लिए अपने मापर ही निरभर होते हैं इस एस्टेज में इन बच्चों का काम बस भोजन कर जल्दी से विक्सित होना होता है चिक्स एस्टेज में यह बच्चे पूरी तरह विक्सित होकर एक एडर्ट हमिंग बट के समान ही दिखाई देते हैं और इस स्टेज में लगबग 18 से 24 दिन रहने के बाद या अपने लाइफ साइकल के चोथे चरण यानि की एडल्ट स्टेज में पहुंच आते हैं अब यह बच्चे पूरी तरह विक्सित हो चुके होते हैं इसके पंक पूरी तरह घने और सर को ढाल रहे होते हैं और लगबग 28 दिनों के बाद यह घोशले को छोड़ पूरी तरह सोतंत्र हो जाती है अब यह अपना भोजन खुद तलास्ती है और प्रते एक दिन लगबग 2000 फूलों के निक्टर को भोजन के रूप में ग्रहन करती है दोस्तो अंडों से जन मिलेने स लेकर पूरी तरह एडर्ट होने में हमिंग बड को 28 दिनों का समय लग जाता है जो कि इसके विभिन प्रजातियों के आधार पर भिन भिन हो सकता है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि एक हमिंग बड एक साल में लगबग 2-3 बार अंडे देती है वहीं ज्यादा तर हम करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें